वैसे तो Bareilly में तमाम मुद्दे होंगे मुझे लगता है, शिक्षा से जुड़े, स्वास्थ्य से जुड़े और जो मूलभूत सुविधाएं होती हैं उससे जुड़े, उस पर हम बात करते रहे हैं। Bareilly में कुछ कुछ दिनों पहले हमारी टीम आई थी, उसने भी बात की थी मुखरता से। तो फिलहाल हमने एक मुद्दा चुना है कुटीर उद्योग के बारे में, क्योंकि Bareilly की जब बात होती है तो ये इस इंडस्ट्री की बड़ा का बहुत जिक्र आता है। तो हमारे बीच तीन मेहमान जुड़े हुए हैं, उनसे आज इसी मुद्दे पर बात करेंगे कि क्या फिलहाल हालात हैं कुटीर उद्योग के Bareilly में। आप सभी का बड़ा स्वागत है। तो सबसे पहले तो भाई आपसे ही शुरू कर लेते हैं, क्योंकि आप मेरे ठीक बगल में बैठे हैं, तो बातचीत शुरू करते हैं आपसे। आपका नाम? मोहम्मद असलम। असलम जी, जब हम Bareilly की बात करते हैं तो सबसे पहले ज़री ज़रदोज़ी के काम के बारे में उसका जिक्र आता है। चाहे आप गूगल कर लीजिए, चाहे लोगों से आम भाषा में बात कर लीजिए, चाहे Bareilly के लोगों से बात कर लीजिए, जब उनसे पूछा जाए कि भाई क्या खास है आपके Bareilly में, तो इस विधा का जिक्र करते हैं। क्या हालात हैं फिलहाल इस काम के?
सबसे पहले मैं धन्यवाद करता हूं आपके चैनल को और आप लोगों को और तमाम सामईन को। Bareilly की पहचान, उसमें तीन चार ऐसे काम हैं जो कि पहचान के बने। एक तो Bareilly का सुरमा बहुत मशहूर होगा और Bareilly का ज़री ज़रदोज़ी का काम बहुत मशहूर रहा, आज भी है। बल्कि इससे पहले तो Bareilly में जब प्रवेश करते आप तो जगह जगह बोर्ड लगा दिए थे कि ज़री नगरी में आपका स्वागत है। आपने देखा होगा कि ज़री नगरी में आपका स्वागत है, तो इस शहर को ज़री नगरी घोषित कर दिया गया। और भी कई उद्योग इसमें ऐसे हैं, बेत का है और फर्नीचर का है, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर अगर कुछ हुआ तो वो ज़री का काम मशहूर हुआ। और ये कदीम ज़माने से यहाँ पर चला आ रहा है। इसकी शुरुआत पुराने शहर में हुई थी। पुराने शहर के लोग मद्रास काम सीखने गए थे। ये काम मद्रास से UP के अंदर आया, Bareilly के अंदर आया।
मद्रास से Bareilly आए।
जी जी, मद्रास से आया है। इसके कारीगर पहले मद्रास में हुआ करते थे। तो अब से कदीम ज़माने पहले, लगभग ढाई तीन सौ साल पहले ऐसे मान लीजिए, यहाँ से लोग काम सीखने गए थे, तो वो लोग मद्रास से काम सीख के आए थे। काम की बड़ी अच्छी नौयत रही। और ये ऐसा काम है कि जादू है ये। इसके
जादू तो है, पर जादू बचा है, कितना बचा है?
मैं उसी मौजू पाता हूँ, जादू है ये काम, इसको जादू की तरह लोग देखते थे। आज इस काम की नौयत यह आ गई है कि हिंदुस्तान के अंदर सबसे कम मजदूरी वाला कोई काम अगर बचा है तो वो आरी का काम बचा है, जरी का काम बचा है। इस काम की मजदूरी आज की डेट में डेढ़ सौ, दो सौ रुपये से ज़्यादा नहीं मिल पा रही है। अब आप इस काम के कारीगर की हालत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो आदमी आठ घंटे में दो सौ या डेढ़ सौ रुपये पैदा करेगा वो अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करेगा और क्या बच्चों को पिला पढ़ाएगा, क्या उनके लिए अच्छा सोचेगा, क्योंकि उसके पास मजदूरी ही नहीं है कि। तो सबसे अहम बात अगर कहीं पे इसमें आपके माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि अगर सरकार इसमें कोई द्वार अपने द्वारा, क्योंकि सरकार घोषणा करती रहती है, घोषणाएं होती हैं, लेकिन अच्छी घोषणाएं होती हैं। सरकार ने घोषणा जो भी करी, प्रदेश ने करी, सेंटर ने करी, अच्छी घोषणाएं करी हैं, मैं उससे इत्तेफाक रखता हूँ, लेकिन वो ज़मीन स्तर पर नहीं हो पाई, उसमें कारीगर का कोई भला नहीं हो पाया। तो लिहाजा बड़ी पुरानी तारीख है काम की, लेकिन कारीगर की हालत इतनी बदतर हो गई है कि आज उसके पास इलाज के लिए पैसे नहीं है। अगर इलाज के लिए पैसे नहीं है तो वो जाहिर सी बात है उसकी मृत्यु होना होना है।
असलम जी, उत्तर प्रदेश सरकार की एक योजना कह लें, ओडीओपी नाम से, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। उसमें तीन चीज़ें हैं, एक तो जरी जरदोजी का काम है, दूसरा फर्नीचर का काम है और तीसरा ये बांस बांस वाले फर्नीचर जो है उसका काम है। तो तीसरा काम आभूषणों का है, जो हैंडमेड आभूषण बनते हैं यहाँ पर बरेली के।
जी जी
तो क्या आपको इस योजना की जानकारी है, इससे कोई लाभ मिला आपको?
जी जी, मुझे जानकारी इस योजना की है, लेकिन मैंने बताया आपको ना कि गवर्नमेंट की योजनाएं हैं, लेकिन जो हमारा जो स्तर है, पहली बात तो ये है कि हम जो इतने जरिए कारीगर हैं ज़्यादातर इसमें अशिक्षित लोग होंगे, तालीम हमारे पास नहीं है, और अगर कहीं है भी कोई आदमी इससे फ़ायदा उठाना चाह रहा है तो आगे भ्रष्टाचार इतना है कि हम ना करने के बाद भी कुछ नहीं कर पाते।
हम्म। किस भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं आपका किस तरह के भ्रष्टाचार से सामना हुआ? मतलब ये आप सिर्फ बोल दे रहे हैं कि आपका कोई ऐसा आपके साथ वाकया भी हुआ है?
मैंने अभी कुछ दिन पहले कारोबार के लिए लोन की बात की थी।
फोन आ गया है, पहले फोन रोक लीजिए अपना।
लोन की बात की मैंने
लोन की बात, कहाँ बात की लोन की आपने?
बैंक से।
बैंक से।
जी।
अच्छा।
मैंने कहा जरिए काम है मेरा, छोटा उद्योग है, रजिस्ट्रेशन करा हुआ है, अलवी ज़री आर्ट अलवी ज़री आर्ट के नाम से मेरी फर्म चल रही है, लिहाजा मुझे कुछ लोन की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अब वहाँ पर सीधी सीधी एक बात हुई, परसेंट कितना दिया जाएगा इसमें
अच्छा, कौन से बैंक गए आप, कहाँ पर?
ये नहीं बताऊंगा मैं अभी।
अच्छा, बरेली में ही किसी बैंक में आप गए और फिर क्या हुआ?
बरेली में, जी जी हाँ जी जी, बरेली में परसेंट की बात हुई वहाँ पर।
कितना परसेंट मांग रहे थे?
तो मैंने कहा कितना हो जाएगा आपसे?
अरे ये तो बता दीजिए कितना परसेंट मांग रहे थे, बैंक का नाम नहीं।
पंद्रह परसेंट।
पंद्रह परसेंट।
जी जी।
कितने, कितना का लोन ले रहे थे, कितने पैसे का?
पाँच लाख का मैंने बोला था।
पांच लाख का लोन।
जी जी
तो पंद्रह परसेंट कमीशन देंगे तो लोन मिल जाएगा, ऐसा था।
जी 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 जी।
तो फिर लिया आपने?
नहीं, नहीं लिया,
हम्म, यही करना है जो इन्होंने किया है।
नहीं लिया मैंने, क्योंकि अगर ऐसे हालात बनेंगे, मैंने भाई पाँच लाख मैंने बोला था, पंद्रह परसेंट के हिसाब से पचहत्तर हज़ार रुपये मैंने लोन के जा रहे हैं, उसमें जा रहे हैं, कमीशन के जा रहे हैं, तो मैंने मना कर दिया, मैं नहीं लूँगा नहीं भैया।
हम्म हम्म
तो बात यही है कि जो सरकार को चाहिए ऐसा कि कुछ जो इसके ज़रिए के कारीगरों की जो घनी आबादी है, जहाँ बस्ती है, जहाँ पर ज़्यादातर लोग काम करने वाले हैं, वहाँ पर जाके अपने शिविर कैंप लगाए, उनको जागरूकता करें। और अगर बैंक ऋण लेना चाहती है तो वहाँ जो सक्षम वापसी कर सकते हैं ऋण की अपने बैंक के, वहाँ पर जाके स्टॉल लगाएं और उनको जाके जो सुविधा दे सकती हैं तो दे दें।
तो असलम जी ने जो बात की उसी बात को आगे बढ़ाते हैं और अभिनव जी और दुर्गेश जी से सवाल मैं पूछना चाहूँगा, जिसका इन्होंने जिक्र किया, ज़री जरदोजी का काम करते हैं भाई साहब, और ODOP one district one product के तहत भी ये आता है और उसकी जानकारी भी इनको है, और इसी जानकारी के तहत उनको लगा चलिए इसका कुछ लाभ लिया जाए, बैंक गए, वहाँ कमीशन मांग लिया गया, क्योंकि आप लोग जिम्मेदार लोग हैं, दोनों लोग व्यापारिक संगठन से जुड़े हुए हैं। तो मैं जानना चाहता हूं कि क्या ये वाकई हो रहा है और इसको रोकने के लिए आप लोग की तरफ से कोई प्रयास हो रहे हैं, सरकार की तरफ से कोई प्रयास हो रहे हैं, क्या हालात हैं फिलहाल बरेली में?
देखिए, सिस्टम तो डेफिनेटली काफ़ी ख़राब रहा है पिछले काफ़ी सालों से, इसीलिए सभी लोग परेशानी झेलते आ रहे हैं। पर अब समय के साथ परिवर्तन आ रहा है। जो हमारी नई जनरेशन आ रही है, चाहे वो ज़री के काम में आ रही हो या किसी भी व्यापार में आ रही हो, उद्योग में आ रही हो, तो वो उसका माइंडसेट बहुत डिफरेंट है। वो इस तरह का ना तो करप्शन बर्दाश्त कर पा रहा है, ना इस काम में आ रहा है वो। और ये सरकार ने देखा, तो मैं तो ये अपने अनुभव से कह सकता हूँ, क्योंकि हम लोग उद्योगों के संगठनों से जुड़े हुए हैं। पिछले पाँच पाँच से छः छः सालों में लगभग यूथ इस तरफ डाइवर्ट हो रहा है वापस, जो पहले कभी भी यूपी के अंदर इंडस्ट्रीज में नहीं आना चाहता था, क्योंकि जैसा कि भाई साहब ने हाईलाइट किया, इस तरह की समस्या ज़रूर उनके सामने आई होंगी पहले, जिस वजह से वो लोग उद्योग ना लगा करके अपना दिल्ली, बॉम्बे, बैंगलोर या अमेरिका की तरफ नौकरी की तरफ जाते थे। बट अब कुछ परिवर्तन आ रहा है। सरकार की मंशाएं बहुत अच्छी हैं, पर मैंने कहा सिस्टम थोड़ा करप्ट रहा है, डिपार्टमेंट्स की कम, बहुत ज़्यादा कमियां हैं, उन डिपार्टमेंट की कमियों से हम लोग अभी जूझ रहे हैं।
आप कह रहे हैं कि सरकार की मंशा सुधरी है, अच्छी है, और सरकार की मंशा का अंदाजा लोगों को उनके काम से लगता है कि कैसा काम।
अच्छी है, बिल्कुल बिल्कुल है जी
तो कुटीर उद्योग क्योंकि हमारा मुद्दा है, और कुटीर में खाली जरी जरदोजी नहीं आता है, पतंग का काम है, बांस का काम है, सुरमा का काम है, मांझे का काम है।
जी। जी।
बरेली का Manjha 2014 में Modi जी बोल गए थे कि गुजरात में Manjha बरेली का लगता है।
जी।
हम्म, सुनने में तो बड़ा अच्छा लगा था वो कनेक्टिविटी।
तो आ, मैं आपको बताना, हाँ जी।
तो आप जो जिस मंशा की बात कर रहे हैं, मेरा सवाल उसी पर है कि मंशा तो अच्छी है, किया क्या है इस मंशा को लोग कैसे माने कि अच्छी है?
जी। जी। हाँ, मैं आपको बताना चाहूंगा एक बहुत बड़ा, हाँ
मुझे कुछ मुझे दो चार काम बताइए बरेली में कुटीर उद्योग को फिर से वो पनप पाए, फल फूल पाए।
इसी पर मेरा एक पॉइंट था कि एक बरे बरेली बरेली ज़री के नाम से बहुत पॉपुलर है।
अभी आएंगे आप, पब्लिक से भी सवाल लेंगे।
यहाँ के बहुत सारे कारीगर क्योंकि बरेली में अपॉर्चुनिटीज नहीं है। नोएडा, दिल्ली में मेरा खुद का विजिट किया हुआ है, वहां पर बरेली के बहुत कारीगर काम कर रहे हैं। बरेली में उस अपॉर्चुनिटी को लाने के लिए हम लोगों ने एक बड़े लेवल पे आ, काम भी किया था। हम लोगों ने टेक्सटाइल पार्क लाने की कोशिश की बरेली में। सरकार की मंशा थी, सरकार ने डिक्लेयर भी किया। फतेहगंज पश्चिमी की तरफ एक बहुत बड़ी लैंड इसके लिए ली भी गई। पर फिर मैं कहूंगा सरकार की मंशा थी कि आए टेक्सटाइल पार्क बने। टेक्सटाइल पार्क अगर वो बन जाता आज तो बरेली का नाम, जो एक हुनर बरेली के अंदर है जरी का और कारीगरी का, उसको हमें इस्तेमाल करना था। हम लोगों की इच्छा भी थी कि हम भी इंडस्ट्री लगाएं,
आपने कहा कि सरकार, फिर सरकार की मंशा थी, सरकार ने कोशिश की।
पर वो कहीं ना कहीं विभाग की सामंजस्यता के चक्कर में
मुझे लगता है कि कोशिश, भाई ये आम लोग बैठे हैं, ये लोग कोशिश करें, कोई काम ना हो पाए, चलिए बनता है, पर सरकार की मंशा थी, सरकार कोशिश कर रही थी, सरकार नहीं कर पाई, ये हजम नहीं होता।
जी डिपार्टमेंटल प्रॉब्लम्स की वजह से लैंड यूज उसका चेंज नहीं हो पाया। चार साल तक हम लोग लड़ते रहे।
अरे भाई तो सरकार किस लिए है?
हाँ, डिपार्टमेंटल प्रॉब्लम्स बहुत सारी हैं अभी, अभी उनसे जूझ रहे हैं हम लोग और समय समय रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं, पर समय लग जाएगा।
डिपार्टमेंट प्रॉब्लम है। दुर्गेश जी, जिसका जिक्र अभिनव जी ने किया कि सरकार की मंशा है, मंशा क्या है, मंशा ठीक है कि नहीं है, जो उनके जवाब थे उससे मैं बहुत सहमत नहीं हूं।
जी जी जी। जी सरकार सरकार की हम हमारा हमारा सोच है सरकार
आपका क्या सोचना है भाई? थोड़ा एक मिनट, एक मिनट, आप लोग के सवाल लूंगा मैं और जिनसे सवाल होगा वो लोग जवाब भी देंगे, मगर ये चिल्लाए ना, क्योंकि चिल्लाने से डिस्टर्बेंस होता है।
सर सर
बाकी आप लोग के सवाल मैं पूछ रहा हूं ना। हाँ नहीं, आप बोलना मैं सुन लूंगा आपका भी। हाँ आप बोल रहे हो वो भी सही है, ठीक है, बताइए
सरकार की जो मंशा होती है उसे लागू करने के लिए लोकल स्तर पे जो अधिकारी होते हैं उनकी पूरी डिपार्टमेंट वालों की पूरी जिम्मेदारी होती है।
थोड़ा माइक।
अभी असलम भाई ने बहुत बढ़िया बात कही कि जरी जरदोजी के जो मजदूर हैं अब उनको अपने इलाज के लायक भी पैसे शायद नहीं कमा पा रहे हैं। आज से लगभग 20-25 साल पहले नाम हुआ करता था जरी जरदोजी का काम यहाँ से बंबई तक, विदेशों तक जाता जाता था। एक ममता आर्ट के नाम से था, वो मेरे ख्याल से पूरे जितने जरी जरदोजी वालों से काम करा के विदेश में, अमेरिका में एक्सपोर्ट किया करते थे। ममता इंटरनेशनल करके थी, लेकिन अब शायद वो ममता इंटरनेशनल खत्म ही हो गई, क्योंकि जरी जरदोजी का काम खत्म हो गया, ममता इंटरनेशनल खत्म हो गई। ये अभी दो चार साल की बात नहीं है, इसको लगभग ये बीस साल से ये उद्योग बरेली के जो बड़े बड़े उद्योग थे चाहे छोटे उद्योग थे, खत्म होने की कगार पे आ गए। अब शुरुआत हुई है पुनः उन उद्योगों को, उन कुटीर उद्योगों को पटरी पर लाने के लिए।
किस तरह की शुरुआत हुई है?
शुरुआत ये हुई है कि अब अभी लगभग एक साल पहले डीएम साहब ने एक मिशन हंड्रेड प्रोग्राम रखा बरेली में, बरेली में मिशन हंड्रेड रखा और उसमें जिस जिसकी भी जो समस्या थी वो सौ दिन के अंदर सॉल्व होने वाली थी।
सुना मैंने उसके बारे में जी।
अगर कोई फैक्ट्री लगाना चाहता है तो अगर उसको वन फोर्टी थ्री नहीं हो रही है, उसको आबादी में उसकी फैक्ट्री नहीं घोषित हो रही है, तो उसको तुरंत काम हो रहा था, किसी को बिजली का कनेक्शन नहीं मिल रहा था, वो सारे काम हुए। असलम भाई ने अभी कहा कि मैं बैंक में गया, लोन नहीं मिला, हो सकता है, बिल्कुल सच्ची बात हो सकती है। उनके लिए मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, हमारा Bareilly का जो उद्योग व्यापार मंडल है बहुत ज्यादा सक्षम है, और अगर आपको कोई ऐसी समस्या आती है तो श्यामगंज में हमारा उद्योग व्यापार मंडल का कार्यालय आए, और मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके यदि कागज पूरे हैं तो 24 घंटे के अंदर आपका लोन पास होगा। ये मैं आपको गारंटी देना चाहता हूं कि यदि आपके कागज पूरे हैं बिना एक भी पैसा दिए।
तो ठीक है भाई, असलम जी का जो हल निकालने का दुर्गेश जी ने वादा कर दिया है।
जी जी बिल्कुल, 24 घंटे के अंदर अगर इनका लोन किसी भी बैंक का हो, अगर इनका लोन नहीं, कागज पूरे हो, अगर उसमें कोई कमी ना हो, मेरे ख्याल से कोई छोटी मोटी बात है, कोई कागज कमी होगी वो पूरी कराएंगे। इस
सर जी, सर हर महीने जीएसटी, सर हर महीने जीएसटी
नहीं, बात छोटी मोटी कमी की नहीं, बात पंद्रह परसेंट कमीशन की है।
नहीं, वो वो मैं बता रहा हूं, ये अगर ये करें, ये अगर सामने लिख कर ना दें, अगर वहां खड़े होकर भी कह दें कि इन्होंने पंद्रह परसेंट मांगे, हंड्रेड परसेंट कार्रवाई हो जाएगी।
भर रिटर्न कर रहा हूँ।
हम जिलाधिकारी महोदय से उस बैंक मैनेजर के खिलाफ, उस अधिकारी के खिलाफ हंड्रेड परसेंट कार्रवाई कराएंगे। हम इनसे लिखने की बात नहीं कर रहे, केवल ये वहां सामने खड़े होकर कह दे कि इन्होंने मुझसे मांगे थे। व्यापार, मैं हाँ, मैं हमेशा कहता हूं कि
कुल मिला के आपका कहना ये है कि जो ये बात कह रहे हैं वो सही हो सकती है, पर इनको भी स्टैंड लेना पड़ेगा।
इनको स्टैंड लेना पड़ेगा, बस केवल खड़े होकर वहां ये कह दें साहब इन्होंने मुझसे पैसे मांगे थे।
हम्म, पर समस्या ये नहीं है ना, मान लीजिए असलम जी से आज आपका सामना हो गया, आपसे मिल लिए और, और, और आपने वादा कर दिया कि आप उनकी समस्या का हल करवा देंगे, पर ये सबके साथ नहीं हो सकता।
ये ये मैं ये मैं आपके चैनल ये मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी से कहना चाहता हूं कि श्यामगंज में व्यापार मंडल का पुलिस चौकी के सामने कार्यालय है, जिसको भी कोई समस्या हो, चाहे वो व्यापारी हो, व्यापार करता हो या ना करता हो, चाहे जनता में से, जनसाधारण में से कोई आदमी हो, जिसको कोई समस्या हो, जो भी जेन्युइन समस्या होगी उसका निस्तारण हर हाल में होगा। हमारे व्यापार मंडल के प्रदेश के महामंत्री राजेंद्र गुप्ता जी हैं Bareilly में, वो प्रदेश के महामंत्री हैं Bareilly में, तो इसलिए अधिकारियों के ऊपर भी पूरा भय है उनका, कोई भी गलत काम होता है, लेकिन जब तक कोई आएगा ही नहीं, कहने नहीं आएगा। अभी फूड सेफ्टी वाले काफी आतंक मचा रहे थे Bareilly में कि भाई फूड सेफ्टी के लाइसेंस ले लीजिए, रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, कंपलसरी था, बिना हिसाब किताब के हो नहीं रहा था। राजेंद्र गुप्ता जी ने कैंप लगवा के वो सारे फूड के रजिस्ट्रेशन करा। भाई अब सरकार का आदेश आया कि अब एफएसएसएआई में फूड का रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है, भाई अनिवार्य है तो आप करा लीजिए। आपको दिक्कत कोई हो रही है तो कैंप लगा दिया कि कैंप में आप आइए, आधार की कॉपी ले आइए, फोटो ले आइए, फूड रजिस्ट्रेशन करा लीजिए।
हेलो,
तो अगर किसी को भी कोई समस्या है तो वो आए।
चलिए ये अच्छी बात आपने बोली।
मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि जैसे आपने भी बोला कि ये जो उद्योग को लेकर जो समस्याएं हैं बरेली की, वो नई नहीं है, वो पिछले 20 साल से, मतलब इससे पहले समाजवादी पार्टी की सरकार थी, अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उससे पहले बहुजन समाजवादी बहुजन समाज पार्टी की सरकार थी।
जी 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 जी
ये समस्या लंबे समय से चली आ रही है, पर बरेली की जनता ने इतना प्रेम दिया भारतीय जनता पार्टी को, नौ के नौ विधायक, सांसद हैं यहाँ के संतोष गंगवार, वो आठ बार के सांसद हैं।
जी
मतलब मुझे कुछ लोगों ने बताया कि एक रबड़ फैक्ट्री हुआ करती थी 2004 में, खत्म हो गई, बंद हो गई।
जी जी
तो ये दोबारा शुरू हो सके और ये जो रुक गया है बरेली का उद्योग, बरेली की पहचान एक ये भी है कि भाई देश के पचास बड़े शहरों में शामिल है, प्रदेश के जो आठ बड़ा आठवां बड़ा शहर है वो बरेली कहा जाता है।
जी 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 जी
तो बड़ा है मगर और बेहतर कैसे हो, उसका उद्योग कैसे बढ़े, इसके लिए प्रयास किसकी तरफ से हुए, जेन्युइन प्रयास किसकी तरफ से हुए, क्योंकि दिखता कुछ नहीं है।
बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं। नहीं नहीं, आप देखिए अभिनव जी है, रामा श्यामा पेपर मिल है, यूपी में नाम है, बीएल एग्रो है, पूरे नॉर्थ जोन में, क्या मतलब मैं तो ऑल इंडिया लेवल पर बीएल एग्रो का नाम सभी ने सुना होगा। हाँ नहीं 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 नहीं, मैं बता रहा हूँ, बता नहीं नहीं बता रहा हूँ मैंने, नहीं जो मैंने
अभी सवाल लेंगे दोस्त, सुनिए सुनिए, अरे कुछ हमारे मित्र सामने बैठे हैं भाई, अभी अभी बस ऐसे ही दो चार सवाल मैं और पूछ लूं, आप ही लोग के सवाल पूछ रहा हूं, फिर आपके सवाल ले लूंगा, फिर आप जवाब
जो बंद हुई है ना, जो बंद हो चुकी है उनको बताइए ना।
ट्रांस, ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता।
मांग लीजिएगा। तो जो लोगों के सामने जो बैठे पहली कतार में लोग बैठे हैं, जो उनकी नाराजगी है वो ये जो बंद हुआ है वो दोबारा शुरू हो, उसके लिए क्या प्रयास हुए?
जी जी आपका कहना बिल्कुल ठीक है। हाँ, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां बंद, कोई प्रयास नहीं हुआ अभी, जो बंद हुई हैं उनके लिए अभी कोई प्रयास नहीं हुआ है। उसमें लिटिगेशन चल रहे हैं, रबड़ फैक्ट्री है, रबड़ फैक्ट्री को बंद हुए एक अरसा बीत गया, लिटिगेशन इतने आ गए उसमें, वो का, कानूनी कानून
अभी रुक जाइए दोस्त,
मैं बोलूं
नहीं नहीं बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल ठीक है, सारे सारे उसमें कुछ नहीं हुआ है, उस हाँ उसमें कुछ नहीं हुआ है।
जवाब सुन लीजिए उनका।
नए उद्योग जरूर लगे हैं, लेकिन जो पुरानी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं उन
चलिए आप भाई साहब बता देंगे कौन से नए उद्योग लगे हैं, बता दीजिए।
सर सर सर
नए हम हम बता तो रहे, आप देखिए शाहजहांपुर रोड पर देखिए जो कुटीर उद्योग आपके पिलाई के, नहीं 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 वो तो हुए, वो तो हुए, वो तो, लेकिन नए जो हुए उनकी बात कर रहा हूं, लेकिन नहीं नहीं देखिए आप परसाखेड़ा जाकर देखिए,
ऐसे वन ऑन वन सवाल मत पूछिए दोस्त। भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, मेरे तरफ देख, भाई साहब रुक जाइए।
लगभग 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 फरीदपुर लखनऊ रोड पर 40,
मेरा मेरी आपसे विनती है, अगर ऐसे आप वन ऑन वन सवाल बातचीत शुरू कर देंगे तो फिर आप इधर आ जाइए, मैं बैठ जाता हूँ जाके वहां पे, आपको मौका दे देंगे हम।
लखनऊ फरीदपुर रोड पर लगभग 40 से ज्यादा उद्योग पिछले चार साल में लग चुके हैं। आप कभी चलें साथ में तो आपको वहां विजिट भी करा देते हैं।
Bareilly से लक, बरेली से फरीदपुर रोड के बीच में, मतलब इन्वर्टिस के बाद की बात कर रहा हूं मैं, इन्वर्टिस के बाद से लेकर 10 किलोमीटर का दायरा है, उसमें सत्रह, उसमें सतरापुर गांव है, सतरापुर गांव में लगे हैं, र-, रजऊ में लगे हैं, रसोई,
हाँ, कुल मिला के प्लीज प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से शांत हो जाएं, नहीं फालतू में मुझको बंद करना पड़ेगा।
फरीदपुर, फरीदपुर में, फरीदपुर में एक इंडस्ट्रियल एरिया बना है नया सरकार के और जो हमारे डिपार्टमेंट से अधिकारियों के सहयोग से, वहां पर 20 से 25 नए उद्योग लगे हैं अभी।
ये आपको माइक दे दूंगा अभी, अभी सवाल लूंगा ना आप लोगों के पब्लिक के।
और लकड़ी के मामले में तो बरेली का एक बहुत अच्छा नाम बन गया, एक बहुत बड़ी मंडी ल-, बरेली लकड़ी की बन गई है। तो प्लाईवुड इंडस्ट्रीज है, विनियर है, माइका है, इसका उद्योग बरेली में पिछले 5 साल में बहुत अच्छा काम कर रहा है। इसके अलावा तेल के फील्ड में जैसे भाई साहब ने बताया, बैलकोलू तो खैर बहुत बड़ा नाम है, पर अगर आप अगर मारवाड़ीगंज माधोवाड़ी जाएंगे तो वहां पर भी काफी छोटे लेवल पर भी तेल के उद्योग अच्छे काम कर रहे हैं। हाँ, कमियां हैं, मैं इस बात के लिए नहीं आया हूं, मैं कोई सरकार का आदमी नहीं हूं, मैं, मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट हूं, मैं कोई भाजपा या सपा की तारीफ या बुराई नहीं कर रहा हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि पिछले कई सालों से जो समस्याएं थी वो अब मुझे लग रहा है सॉल्व होंगी, क्योंकि सरकार के जो पॉलिसीज हैं, one, one district one product सरकार ने लॉन्च किया, ट्रांसपेरेंसी, सिंगल, single, single window system, single window system है।
आपकी, आपकी बात से सामने बैठी जनता बहुत कन्विंस नजर नहीं आती है।
भाई साहब ने कहा बैंकिंग में दिक्कत है, पहले आपको 15 से 20 विभाग में अलग-अलग जाना पड़ता था, अब सरकार ने सिंगल विंडो सिस्टम लॉन्च कर दिया है, सरकार ने कर दिया है, अधिकारी उसको कर पा नहीं रहे हैं, उसमें अभी कमियां चल रही हैं और उनकी जो अच्छे से जो उनकी टाइटनेस की जा रही है, कहना भाई साहब का उद्योग बंधु में हमारी मीटिंग होती है जिलाधिकारी के साथ, ये सारे मुद्दे उसमें रखे जाते हैं और वहां पर जो मीटिंग होती है उसमें अधिकारियों की अच्छी खिंचाई होती है, तो काम लोग करने लगे हैं लोग।
वैसे सौ दिन सौ उद्योग का जिक्र आप लोगों ने किया,
बिल्कुल
सौरभ जी, मैं जी
सौ दिन सौ उद्योग के बारे में मैंने जनता से, कुछ लोगों से, यहाँ के लोकल पत्रकारों से बात की, वो बहुत कन्विंस नजर नहीं आ रहे थे। उनका कहना था कि जिस तरीके जिस तरीके की शुरुआत हुई थी, जिस तरीके से उसको हाइप दिया गया था, लोगों को उम्मीद जगी थी कि शायद कुछ होने वाला है, उस तरीके कुछ हुआ नहीं उसमें।
वो अभी हाँ नहीं हुआ।
सौरभ जी, ये सब चीजें आज से नहीं है। मेरे पिता का स्वयं ऑयल मिल था शदाना रोड पर, अधिकांश लोग जानते होंगे। 2000 सन में बंद हुआ है, आप जानते होंगे 2000 सन में बंद हुआ। 1947 में हमारे पिता पार्टीशन में पाकिस्तान से आए थे। शदाना रोड पर उनको क्लेम में एक प्रॉपर्टी मिली, उसमें ऑयल मिल लगाया शदाना रोड पर, और उसमें सन 2000 में इसलिए बंद किया कि 16-17 डिपार्टमेंट उसके ऊपर आ गए थे, 16-17 डिपार्टमेंट, और इंस्पेक्टर राज इतना ज्यादा हो गया था कि उन्होंने कहा मुझे चपरासी को भी एक को हाथ जोड़ जोड़ के मैं बड़ा परेशान हो गया हूं, मेरे बस की नहीं है। उन्होंने वो ऑयल मिल बंद कर दिया। तो मैं ये बता रहा हूं ये समस्या कोई आज की नहीं है, और अगर कोई समस्या में सुधार अगर करना होगा तो उसमें भी समय लगता है। अगर कोई सरकार या कोई शासन कोई चाहेगा कि आज मैं समस्या में सुधार करूंगा तो उसको 2-4 साल तो लगेंगे ही लगेंगे ठीक करने में। तो अब ऐसा नहीं है, मैं स्वयं एक फैक्ट्री का, अ, प्रपोजल है मेरे पास, काम कर रहा हूं, फरीदपुर रोड पे लगा रहा हूं, बिजली का कनेक्शन भी मिल रहा है, सारे काम हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है।
आज 24 घंटे बिजली उद्योगों को मिल रही है, जो पहले नहीं मिलती थी, आज मिल रही है।
फरीदपुर रोड पर 24 घंटे उद्योगों के लिए बिजली।
चौबीस घंटे बिजली आ रही है।
ये सर
चौबीस घंटे
चौबीस घंटे बिजली।
सर ये ये जो आपने बताया ना कि सब कुछ मुझे
बिजली अवेलेबल है इंडस्ट्रियल फीडर पे।
उस्मान जी कुछ पूछ रहे हैं, सुन, रुक जाइए।
मिल रहा है, एक जगह मिल रहा है, लेकिन ये आप लोगों को मिल रहा है, हमारे जैसे लोगों को नहीं मिल पा रहा है आज भी। हमारे जैसे लोगों को आज भी नहीं मिल पा रहा है,
भाई साहब इसी इसीलिए इसीलिए एक्चुअली जो जरी का जो
अब बा, बात
हमारे जैसे लोगों को आज भी नहीं मिल पा रहा है कुछ।
जरी का काम था वो थोड़ा अनऑर्गेनाइज था।
हमें आज भी चक्कर लगाना पड़ रहा है वैसे ही, और हमसे कमीशन खोरी वैसा ही की जा रही है जैसे कि पहले की जाती थी, ऐसा ही होता था सब कुछ।
जरी जरी के लिए क्लस्टर की जरूरत पड़ेगी।
उस्मान जी का आरोप है कि कुछ खास और कुछ बड़े उद्योगपति जो है उनकी तो मदद की जाती है, पर जो कुटीर उद्योग है, जो हमारा मुद्दा भी है, जो
हाँ,
छोटे लोगों के लिए आज भी वही समस्याएं बनी हुई हैं।
छोटे उद्योग, जो छोटे उद्योग हैं उनकी हेल्प नहीं की जा रही, उनके लिए कोई प्रयास नहीं किए जा रहे हैं।
एक क्लस्टर की जरूरत जो मैं बार बार कह रहा हूं कि थोड़ा सा अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो होता है ना, वहां तक देखिए अभी तो सिस्टम बहुत करप्ट रहा है शुरू से, जड़ तक पहुंचने में तो बहुत टाइम लगेगा, बट हम अगर इस जरी जरदोजी को जो हमारी लगातार डिमांड चल रही है कि इसका एक क्लस्टर अगर बना दें तो क्लस्टर में क्या होगा कि एक उसके लिए अलग एरिया होगा, वहां सुविधाएं होंगी हर तरह की, वहां बिजली होगी, वहां पानी होगा, सब कुछ होगा। अब अगर अनऑर्गेनाइज वे में पूरे शहर में कोई चीज होगी,
मेरा सवाल है कब होगा?
ये अभी चल तो रहा है, ये अभी क्यों असलम भाई, ये अभी ये जो अर्बन हाट जहाँ लगता था उसके बराबर में निर्माण कार्य चल रहा है जरी जरदोजी के लिए।
टैक्स जी
वो चला
जी
अर्बन हाट का
वहाँ पर, लेकिन वहाँ पर हम लोगों को नहीं मिल पाया जो कुछ मिलना चाहिए था।
अच्छा,
वहाँ पर कहता कि अर्बन हाट बनेगी, वहाँ पर जरी वालों को दुकानें दी जाएंगी, मदद की जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ।
जी
अभी तो बना भी नहीं है, अभी वो बनना बनना शुरू हुआ है, बन रहा है, बन रहा है, बन
नहीं नहीं, मैं बन रहा है ना,
बन रहा है।
रहा है,
बन रहा है,
बन रहा है, उसमें जगह उसमें रहेगी।
बन रहा है।
लेकिन वो चीज़ हमारे हाथ में नहीं आ पाई अभी।
आप कुछ जनता के सवाल ले लेते हैं लोग।
जो जरी, जो जरी के काम करने वाले हैं, जो छोटे उद्योग लेकर चले हुए हैं, उनके पास नहीं मिल पाई वो चीज़,
ए, एक मैं मैं आपको मैं आपको विश्वास दिलाता हूं साहब कि वो जो अर्बन हाट बन रहा है जरी जरदोजी वालों के लिए, आप लोग लिखकर एक लेटर दीजिए, सभी को उसमें मिलेंगी दुकानें, और केवल जरी जरदोजी वालों को ही मिलेंगी।
ये चेहरा और ये नाम इनका
उन, उनको ही मिलना चाहिए,
आप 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 देख लीजिए।
पहचान लीजिए,
जरी वालों को ही मिलना चाहिए।
जिसको दुकान ना मिले वो इनके पास जाएं, जरूरत बना। बस इसका मतलब ये नहीं कि सब लोग पहुंच जाएं।
नहीं नहीं, एक, एक नाम, एक नाम है, अ, पहले तो ए, अलका सिंह मेरा नाम है।
क्या नाम है आपका? जी।
मैं यहाँ पे बीजेपी में क्षेत्रीय मंत्री हूँ, महिला मोर्चा में, ब्रज क्षेत्र में, और मैं बाय प्रोफेशन एडवोकेट हूँ सुप्रीम कोर्ट में।
जी जी। जी।
मैं एक छोटा सा सोल्यूशन आपको देती हूँ। पहले तो मैं आपको बता दूं हमारी सरकार ने क्या किया, बीजेपी सरकार ने किया क्या है जरदोजी के क्षेत्र में। अभी हम लोगों ने जो ट्रेनिंग सेंटर्स लगाए थे और 700 मुस्लिम महिलाओं को जो है टूल किट दिया गया था जरदोजी के लिए, ठीक है, and we are taking proper care of this. और, और असलम जी, असलम जी पहले नहीं नहीं पहले आप मेरी बात सुनिए, फिर आप आगे बोलेगा, पहले let me complete, फिर आप बोलेगा।
मैडम, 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 मैडम,
ओके, मैं ये बोल रही हूँ कि दूसरी बात, एक बहुत छोटा सा मैं आपको सोल्यूशन देती हूँ और वो बहुत ईजी भी होगा। मैं आपको रास्ता दिखा रही हूँ, मैं आपको यहाँ पे मार्गदर्शन कर रही हूँ थोड़ा सा, भले उम्र में आपसे छोटी हूँ लेकिन प्लीज थोड़ा सा मुझे मार्गदर्शन करने के। अ, आपका Bareilly का नहीं नहीं नहीं, हाँ काम भी करवाएंगे हम, यहाँ पे काम करवाने के लिए है और हमारी सरकार काम करवा रही है, निश्चित काम करवा रही है।
नहीं, आप सरकार में आप मार्गदर्शन भी करिए और आप काम करवाइए, दोनों काम।
और सुनिए, देखिए मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पे Shakeel Qureshi, please don't mind, don't mind, please don't mind, यहाँ पे शकील कुरैशी जो है एक बहुत बड़ा नाम है, आप जानते होंगे और आपके ही समाज से है।
वो जब स्लॉटर हाउस इतना बड़ा खोल सकते हैं, तो अगर आप उनसे जाके रिक्वेस्ट करेंगे तो एक जरी की फैक्ट्री भी आप लोग के लिए खोल देंगे। तो स्लॉटर हाउस से ज्यादा जरूरी है एक जरी का काम करना।
जी जी जी।
तो अगर आप जाएंगे स्लॉटर हाउस बंद करवाइए और उनसे कहिए कि स्किल डेवलपमेंट में काम करें और आप लोग के लिए काम करें।
नहीं नहीं, तो उस्मान मैडम एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए मैडम, मेरा आपसे रुक जाइए, मेरा आपसे सवाल एक ये, एक, एक मिनट रुक जाइए, मेरा सवाल आपसे ये है
नहीं नहीं नहीं, आप मैडम गलत कह रही हैं, आप गलत कह रही हैं कि स्लॉटर बंद करवा के ज़री का काम करवाएं आप, आप गलत कह रहे हैं।
जी
कि बात ज़री जरदोजी की हो रही थी, आपने कहा कि शकील जी, रुक जाइए प्लीज, आपने कहा रुक जाइए, अभी आता हूं, सवाल पूछ लूं, रुक जाइए, रुक जाइए मैडम, एक मिनट
जी जी नहीं, मैं कह रही हूँ क्योंकि वो मदद कर सकते हैं, वो एक उद्योगपति हैं, वो एक उद्योगपति हैं और वो वाकई में मदद करेंगे। और आपको जहां मेरी आवश्यकता हो मैं चलने के लिए
ये आपका मार्गदर्शन नहीं था मैडम,
मैडम से
तैयार हूँ आपके साथ।
ये आपका मार्गदर्शन नहीं है,
माइक ले लीजिए,
और नहीं नहीं नहीं, मैं बता रही हूँ कि ठीक है ना,
ये आपका मार्गदर्शन नहीं था मैडम,
रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए। मेरा आपने प्लीज मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात तो सुन लेंगे दोस्त, आप रुकिए एक मिनट मैडम, मैडम रुकिए एक मिनट, मैडम रुक जाइए एक मिनट प्लीज, रिक्वेस्ट है मेरी और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है।
ये मार्गदर्शन नहीं आप
आपने कहा कि स्लॉटर हाउस से ज्यादा अच्छा होगा कि वो ज़री जरदोजी का काम, पहली बात तो ये कैसे तय होगा, दू, दूसरी चीज दू, रुक जाइए प्लीज, और, और दूसरी,
नहीं नहीं, वो हेल्प करे, हेल्प करे, हेल्प करे, मैंने ये नहीं कहा कि वो बंद करे, हेल्प करे, हेल्प करे, उसे भी आप जाएंगे तो रिक्वेस्ट
आपने कहा बंद
और मैडम
करें तो शायद आप लोग
करके।
भाई साहब रुक जाइए, माइक रख दीजिए आप, आप, आप भी रुक जाइए प्लीज।
की बात ज्यादा मानेंगे वो ना, आपकी बात ज्यादा मानेंगे। मैं बिल्कुल, I am saying I will be there to help them.
मेरा सवाल Madam रुक जाएंगे, सुनेंगी बात, सुनेंगे आप?
जी बताइए।
सवाल मेरा आपसे ये है कि मदद शकील जी करेंगे कि आपकी सरकार करेगी?
जी, हमारी सरकार करेगी शकील जी के साथ में मिलके, और हमारी सरकार सबके साथ में है। हमारी सरकार शकील जी के साथ में मिलके सबकी मदद करेगी, क्योंकि ये सबका साथ और सबके विकास की सरकार है, ये सबके और विश्वास की सरकार है।
और, और ज्यादा और मुझे लगता है
ये ये सरकार विश्वास की सरकार है।
विश्व, और मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि आप सरकार में हैं, आप मार्गदर्शन भी करिए और आस्था भी दिखाइए, ये मत बताइए कि किसी तीसरे आदमी के पास जाइए और वो फैक्ट्री खुलवा दें। सवाल आपका लेते, क्या नाम है आपका,
मुझे मोहम्मद सरताज अलवी कहते हैं।
क्या करते हैं आप?
मैं साहब ज़री का काम करता हूँ, एक ज़री कारीगर हूँ।
जी।
मेरे हालात नहीं थे मैं इस प्रोग्राम में आऊँ। अभी 20 दिन पहले मेरे पिताजी की डेथ हुई है, लेकिन मुझे जब ये बताया गया कि ये ज़री के काम करने वालों के लिए ये प्रोग्राम रखा गया है, तब मैं आया।
जी।
लेकिन और ये मैं जो सुन रहा हूँ, अगर मैं कोई लफ्ज़ गलत कह दूं तो उसके लिए पहले से माफ़ी चाहता हूँ आपसे। सरकार तो बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन जो सरकार की चेन है, जो सीढ़ी है, वो बहुत ख़राब है। जो सिस्टम है भैया, बड़े-बड़े उद्योगों के बड़े-बड़े धनी लोग बैठे हुए हैं। मैं इनसे एक बात पूछना चाहता हूं कि जरी का जो व्यक्ति काम करता है, मैं भी काम करता हूं, मेरे पिता जी स्वर्गीय वो भी काम करते थे और मेरे दादा मरहूम वो भी काम करते थे।
जी।
जिस आदमी की आमदनी 200 रुपए दिहाड़ी है, वो क्या करेगा? वो क्या करेगा आप बताइए। हमारी आमदनी 200 रुपए है पर डे की, 150 रुपए की नफरी मिलती है, नफरी में 8 घंटे काम होते हैं। दुनिया के हर काम में एक दिहाड़ी काम होती है, लेकिन हमारे घर में लोग काम करते हैं 2 दिहाड़ी 2.5 दिहाड़ी, तब उन्हें रोटी मिलती है।
तब उन्हें रोटी मिलती है। Modi जी बहुत महान है, Yogi जी बहुत महान है, Akhilesh यादव जी बहुत महान है, Mayawati जी भी बहुत महान है। ये बहुत बड़े लोग हैं। एक आएगा दूसरा जाएगा, हमें रोटी कमा के खानी है।
गुड।
हमें आज भाई
और वो भी वो वो, वो भी रोटी खा रहे हैं, वो भी रोटी खा रहे हैं, वो भी रोटी खा रहे हैं।
आप भी रोटी खाइए, उनको पूछने दीजिए।
अभी मैं भाई साहब बोल रहे हैं, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता उनकी बात का मैं जवाब देना चाहता हूं। हम काम करते हैं, काम करने के लिए हमें रोशनी की जरूरत है, बिजली की जरूरत है। जो अमीर लोग सात रुपया, आठ रुपया, छह रुपया यूनिट दे रहे हैं, वही हम दे रहे हैं। हमें सरकार वो दो रुपया यूनिट नहीं दे सकती क्या? हमें वो बिजली फ्री नहीं दे सकती? हम जब काम करते हैं, कारचौक का काम है, जिस्मानी तौर पे जो जरी का काम करते हैं वो जिस्मानी तौर पे बहुत कमजोर होते हैं। उनकी आंखों की बीनाई खत्म हो जाती है, कमजोर हो जाती है, उनकी आंखें बीमार हो जाती हैं, वो दिल के पेशेंट हो जाते हैं। मेरे पिताजी एक हाथ से विकलांग थे, बहुत कोशिशें करी उन्होंने हर जगह जाने की, एक विकलांग सर्टिफिकेट तक नहीं बनवा पाए वो डिस्ट्रिक्ट में। मैं किसे कसूरवार मानूं? मैं कसूरवार किसे मानूं?
आप आप लोग जवाब देना चाहेंगे क्योंकि जरी कारोबार से मैं आप
मैं इनके जवाब नहीं चाहता हूं साहब। मैं, मैं मेरे भाई सौरभ भाई, क्या नाम है आपका, मैं दो minute लूंगा, सिर्फ मेरी बात सुन ले, मुझे लगेगा कि भारत सरकार तक मेरी आवाज पहुंच गई।
Saurabh ji सुन रहा हूं,
सबसे पहली बात, मैं ना समाजवादी पार्टी का हूं, ना भाजपा का, ना कांग्रेस का। हमें रोटी खानी है और पेट भरना, हमें कोई रोटी नहीं दे जा रही है। लेकिन हमारे नाम पे अभी मैडम बोल रही थी, हमने सात सौ बहनों को जरी टूल किट दी। Bareilly में सबसे ज्यादा जरी का काम जोगी नवादा, हजियापुर, एजाज नगर, गोटिया में हो रहा है। दावे के साथ कह सकता हूं, अगर चार लोगों को भी टूल किट दी गई हो। सरकार, सरकार बहुत काम कर रही है, सरकार मेरी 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 सरकार बहुत काम कर रही है, लेकिन जो उसका स्ट्रक्चर है, मैं फिर से दोबारा कहता हूं, जो उसका स्ट्रक्चर है, नीचे की सीढ़ी है, वो बहुत खराब है। गरीब आदमी को उसका हक मिल ही नहीं पा रहा है।
आप लोग जवाब देना चाहेंगे?
अरे शकील कुरैशी हमारा बाप थोड़ी है, हमारी सरकार बाप हमारी भारत सरकार है, हमारे बाप हमारे उत्तर प्रदेश सरकार है। हम तो अपनी बात सरकार से कहेंगे, अपनी रियाया से कहेंगे। और मेरा एक चीज और है सर, बात मैं चाहता हूं कि भारत सरकार, ये जरी नगरी है, Bareilly नगरी जरी नगरी है, जरी का ईमानदार लोगों से काम हो और जो बाकी में जरी का काम करने वाले हकदार को हक मिले, हकदार को हक मिले।
अब आप माइक दे दीजिए।
होता क्या है कि बैकडोर से बड़े बड़े जिनका जरी से कोई ताल्लुक नहीं, कोई रिश्ता नहीं है, वो आते हैं, टूल किट हो, लोन हो, जो भी चीज हो, वो उसको पा जाते हैं। हकदार भूखा प्यासा मर गया और मालदार और मालदार हो गया, गरीब और गरीब हो गया।
तो इन्होंने जो स्ट्रक्चर की बात की, इन्होंने कहा कि जो जेन्युइन लोग हैं उन तक सुविधाएं, उन तक योजनाएं नहीं पहुंचती हैं। जो मैडम ने कहा कि उन्होंने सात सौ किटें बांटी, पर उनका दावा है कि जो उनका इलाका है जहां ज्यादा काम होता है वहां वो दावा करते हैं कि चार मशीनें भी नहीं बटी होंगी। तो इस पे चेंज कैसे आएगा?
भाई साहब का ये जो ये जो आपने वर्णन किया है, ये बिल्कुल सही कहा है, सौ प्रतिशत सही है कि दो सौ रुपए ही मिल रहे हैं। ये बिल्कुल सही है कि किस प्रकार से अपना घर चला रहे हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन अब इस, ये आज से स्थिति नहीं हुई है, इस, ये जो स्थिति खराब हुई है जरी जरदोजी काम की, इसको भी मेरे ख्याल से लगभग पंद्रह बीस साल हो गए, लेकिन इस दिशा में प्रयास चल रहे हैं। ये जो मैंने अभी कहा कि जरी के लिए जो बन रहा है, जो आ, ये राम, नहीं नहीं बन रहा है, बन रहा है, अरे बन रहा है, बन रहा है भाई, एक दिन में नहीं बनेगा, एक दिन में नहीं बनेगा। और उसका
भाई साहब बहुत देर से बोले, उनका सवाल ले लेते हैं, माइक दे दीजिए।
जी जी जी,
क्या सवाल है आपका?
पिछली सरकार का बोल रहे हैं कि वो पंद्रह साल, अरे साढ़े सात साल में अब बताइए ना, अब क्या हो रहा है?
अरे ये तो
आप जो वहां पे पड़ गए, भैया कह रहे थे चार सौ चालीस बन गई, ये बन गई, अरे अब बताओ ना, वहां पे सब ठे, ठेकेदारी बेस पे हो रहा काम, बारह घंटे ड्यूटी करा रहे हैं।
चालीस।
सुनिए मेरी बात, मैं बता रहा हूँ, जे टर्पेंटाइन बंद हुई, विमको बंद हो गई, उसके बारे में भी तो बताइए।
वो तो आज थोड़ी बंद हुई है, वही तो कह रहा हूं मैं,
नहीं नहीं, मुझे
अरे तो भैया साढ़े सात साल में वही तो हम भी कह
वही वही कह रहा हूं,
उनका कहने का
रहे हैं,
वही कह रहा हूं।
मतलब यह है कि जब बंद हुई तब बंद हुई,
सात साल में क्या हुआ है,
हाँ,
दोबारा रिवाइव हो क्या हुआ उसके लिए?
रिवाइव कर रिवाइव करने के लिए ये बिल्कुल ठीक है कि बंद, हाँ बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां बंद हो गई जिससे बरेली के लोगों को रोजगार मिल रहा था, लेकिन रिवाइव नहीं हुई है।
उसके लिए कुछ हुआ?
हम मान रहे हैं ये बात की रिवाइव नहीं हुई है।
सौरभ जी, सौरभ जी, सौरभ जी, सौरभ
जी जी,
हमारी 2000 में,
सौरभ जी, जैसे कि आप, जैसे कि सिंथेटिक,
2000 में हम ये नहीं, हमने कभी कहा ही नहीं है कि कौन सी सरकार में बंद
मुझे मुझे
रुक जाइए।
हुई।
मुझे लगता है सौरभ जी, सौरभ जी मुझे लगता है कुछ कुछ हम लोग गलत तरीके से जा रहे हैं, क्योंकि हम लोग, मैं यहाँ पर उद्यमी उद्यमी की हैसियत से बैठा हूँ, भाई साहब व्यापार मंडल की हैसियत से बैठे, हम लोग कोई सरकार के नुमाइंदे नहीं है।
हम तो हम ये नहीं कह रहे हैं कब बंद हुई, किसी पार्टी को लेकर नहीं कर रहे हैं।
सरकार की नुमाइंदगी करनी भी नहीं आपको, हल पूछा जा रहा है कि हल
आपने आपने हमसे पूछा कि पिछले कुछ सालों में क्या आपने बेहतर समझा, हम वो बेहतर बता रहे हैं जो बेहतर हमने महसूस किया। लगातार बहुत सारी समस्याएं आज भी हैं, सिंथेटिक प्लांट बंद हो गया है, हम लगातार कह रहे हैं कि वहां पर अगर वो प्लांट बंद हो गया है या तो उसको चालू कराया जाए, नहीं चालू करा सकते तो वहां पर नए उद्योगों की स्थापना हो। वहां पर ना तो वो लैंड खाली हो रही है, हम लोगों को जगह चाहिए फैक्ट्री लगाने के लिए, वो जगह नहीं मिल रही है। हम लोग हम लोग तो केवल इंडस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव हैं, हम कोई सरकार के नुमाइंदे नहीं है।
इस इस सेशन के लिए एक सवाल, इस इस
इसके लिए आपको कहीं ना कहीं
बिमको,
सेशन के लिए एक सवाल हमारे पास कुए, एक मिनट,
सरकार के आदमी को बुलाना चाहिए।
बिमको गया, बिमको गया, ठीक है, बिमको गया, बड़ी फैक्ट्री गई, उसके बाद में जो आपने बताया था पेपरमेंट वाला पेपरमेंट वो भी चला गया, कत्ता फैक्ट्री बंद हो गई, शाम के अंदर फैक्ट्री फैक्ट्री एक बड़ी बहुत बड़ी फैक्ट्री थी, उसका कोई जिक्र नहीं हो रहा, वो भी बंद हो गई।
हाँ हाँ, विमको विमको की हालत भी, विमको भी बंदी है, कैम्फर की हालत खराब है।
तो उद्योग बजाय लगाने के बंद हो रहेंगे, जो लोग रहेंगे उसकी समस्या क्या, कल पहले जो पहले समस्याएं थी वो, वो पहले जो काम था उद्योग में वो ये था कि आठ घंटे ड्यूटी होती थी।
बिल्कुल
अगर, अगर कहीं जैसे कि बिमको बिमको फैक्ट्री थी, बिमको में तीन शिफ्टें होती थी आठ आठ घंटे की। मेरे परिवार के कुछ मेरे रिलेशन के लोग थे जो काम करते थे, तो उसमें आठ घंटे की तीन शिफ्टें होती थी, चौबीस घंटे काम हो गया, चौबीस घंटे फैक्ट्री चलती थी।
जी। जी।
आज जो फैक्ट्री लगी है, जो आज उद्योग लगा है, उसमें क्या हो रहा है कि बारह घंटे काम किया जा रहा है एक आदमी से, एक आदमी से बारह घंटे काम, और बारह घंटे काम लेने के बाद में उसको पैसे कितने मिल रहे हैं, तीन सौ, ढाई सौ, यही मिल रहा है भाई ना। जो बड़े बड़े लोग अभी बता भाई ना कि जो जो अभी बैलकोलू बैलकोलू है, प्लाई फैक्ट्री है, ये बारह घंटे काम लेने के बाद में तीन सौ रुपये दिहाड़ी दे रहे हैं भाई साहब। ये जरा इनका अंदाज लगाइए कि इनके काम और इतनी मेहनत से काम है जिन लोगों ने किया है। मेरे कुछ लोग मिलने वाले थे, उन्होंने काम किया है प्लाई फैक्ट्री में, बोर्ड फैक्ट्री में। उनको क्या हुआ, एक साल के अंदर दमे की बीमारी हो गई और कितने पैसे मिल रहे हैं? तीन सौ रुपये। तो जो सब
जैसे कि आप लोग, मैं अब आप लोगों से एक सवाल हमारा कू ऐप पर आया है। कू ऐप पर रीना ने सवाल पूछा है कि बरेली इंडस्ट्रियल समिट हुई, सौ उद्योग लगाने का टारगेट तय किया गया, पर जमीन पर कुछ नहीं दिखा, ऐसा उनका रीना का मानना है। तो वो पूछ रहे हैं कि नए उद्योग लगाने में किस तरह की असुविधाएं आती, क्योंकि आपने कहा उद्यमी हैं आप, उस लिहाज से ये सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
आ, मैं जो आ, कुछ कह रहे हैं,
मैडम कह रहे हैं केवल कागजों पे काम होता है। रुक जाइए प्लीज, अभी जवाब देने, बताइए
बरेली से जितने प्रोजेक्ट फाइल किए गए थे उसमें से मुश्किल से 20 से 25 परसेंट प्रोजेक्ट ही क्रियान्वित हुए हैं। और उसका जो मैं आपको बता रहा था कारण लगा था कि जो सिस्टम में कमियां हैं, जो धक्के खाने पड़ते हैं विभागों में जा जा करके, उसके लिए कोई तैयार नहीं है। सिस्टम चला रहे सरकार के जो डिपार्टमेंट्स हैं, डिपार्टमेंट सिस्टम ऐसा ना, सरकार, मैं मैं कोई सरकार की पैरवी नहीं कर रहा हूँ, मैं तो ये बताना चाह रहा हूँ कि जो सिस्टम है उसमें कमियां बहुत हैं, इंप्रूवमेंट चाहिए, इंप्रूवमेंट हो रहा है, डिमांड डिमांड भी की जा रही है।
किस तरह के इंप्रूवमेंट हो रहे हैं, किस तरह के होने चाहिए, ज्यादा बेहतर सवाल है किस तरह के होने चाहिए,
इंप्रूवमेंट ये जो जो मैंने जो मैंने महसूस किया, मैं अपनी बता देता हूँ, मैं ये बता देता हूँ जो मैंने महसूस किया है इंप्रूवमेंट में, मैंने एक थोड़ा सा इंप्रूवमेंट जो महसूस किया है कि हमें अधिकारियों के जो कार्यशैली है उसमें जो परिवर्तन धीरे धीरे नजर आ रहा है, उससे ये ऐसा महसूस होता है कि काम होंगे। सिंगल विंडो सिस्टम एक उसमें बहुत बड़ा उदाहरण है कि सिंगल विंडो सिस्टम जो सरकार ने चालू किया, देखिए आगे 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 कोई भी सरकार आए, हमारी डिमांड तो यही रहेगी कि हमें सिंप्लिसिटी चाहिए,
अर्बन
सरलीकरण सरलीकरण तो करना पड़ेगा।
इसीलिए वो कह रहे हैं आगे जो भी सरकार आएगी।
अगर आप उद्योग चाहते हैं लगाना तो सरलीकरण तो
अर्बन अर्बन अर्बन
क्यों परेशान हैं आप?
होना पड़ेगा।
हाट जो बनाया गया था उसकी बुनियाद रखी समाजवादी पार्टी गवर्नमेंट में, ठीक है ना।
बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी।
गवर्नमेंट समाजवादी पार्टी गवर्नमेंट में रखी गई थी उसकी बुनियाद, अर्बन गवर्नमेंट, अर्बन हाट की, अर्बन हाट की, अर्बन हाट की।
किसकी हुआ क्या उसका, हुआ क्या फिर उसका?
पाँच साल गुजर गई हैं, अभी अर्बन हाट पूरा नहीं हुआ है।
भाई साहब का कहना है कि समाजवादी पार्टी की सरकार में उसकी शुरुआत हुई, हुआ आगे क्या हुआ उसको?
पाँच साल गुजर गई, हुआ नहीं अभी, वो काम पूरा नहीं हुआ, पाँच साल गुजरने वाली है,
हम्म, हम्म। तो कुल मिलाकर का कहना यह है कि ना समाजवादी पार्टी में वो काम पूरा हो पाया, ना बीजेपी कार्यकाल पूरे होने को है, उसमें भी नहीं हो पाया।
पाँच साल गुजरने वाली है, काम पूरा नहीं हुआ है।
अगला मेरा सवाल है, कुएं पर ही रमन ने पूछा है कि बरेली में, बरेली से वो जो उद्यमी है वो पला, आप लोग कह रहे हैं आ रहे हैं यहाँ उद्यमी, वो कह रहे हैं पलायन कर रहे हैं,
पलायन पलायन हुआ है, मैंने आपको बोला था अपने भाषण में पहले भी कि लगातार पिछले 10 साल में पलायन चल रहा है बेंगलोर, नोएडा, गुड़गांव की तरफ। पर अब कुछ 2-3 साल से ऐसा महसूस हो रहा है कि जो साधारण और जो पारदर्शिता सिस्टम में आ रही है उससे ऐसा महसूस होता है कि लोग आ रहे हैं अब, और ऐसा हमें फीडबैक मिल रहा है,
कह रहे हैं कि कुछ बदलाव हो रहे हैं, लोग वापस आएंगे, उद्यमी वापस आएंगे।
बदलाव हो रहा है।
और सवाल कोई पूछना चाहेगा?
इधर इधर माइक दे दीजिए, आगे इस तरफ।
हेलो, मेरा नाम राधे गुर्जर है।
जी, क्या नाम है आपका? राधे गुर्जर जी, क्या करते हैं आप?
मैं नगर निगम में नॉमिनेट नॉमिनेट पार्षद हूँ और बी हाँ, और बीजेपी भाजपा से।
पार्षद जी, किस पार्टी से हैं? भाजपा से हैं। तो आप सवाल पूछ, आप सवाल पूछेंगे कि जवाब देंगे कुछ?
जो मैं सवाल भी पूछूंगा, जवाब भी दूंगा।
बताइए।
क्या क्या सत्ता पक्ष वाले को सवाल पूछने का हक नहीं होता क्या जनता से?
अरे कितना टाइम मिला आपको सवाल पूछने के लिए, आप जवाब दीजिए।
नहीं, हम आपसे पूछ रहे हैं ना, हम आपसे पूछ रहे हैं।
हाँ?
आप यहाँ पे बैठ के, आप यहाँ पे बैठ के क्यों आप एक नागरिक नहीं है क्या?
मैं, मैं, मैं क्यों जवाब दूंगा
जवाब नहीं दे सकते क्या? मैं कोई सरकार से संबंधित सवाल नहीं पूछूंगा ना।
सर? भाई साहब सरकार से पूछिए।
आप मतलब एक बात सुनिए, आप सुनिए, आप देखो सवाल उठाना तो बहुत आसान है, समाधान भी तो देना सीखिए।
हाँ, तो समाधान करने के लिए सरकार चुनी जाती है भाई साहब।
आप सुनिए, आप सुनिए, बदहाल सवाल सुनिए।
हाँ, हम ही से
सरकार जो है, सरकार जो है, जब तक, जब तक, जब तक अभी इतना युवा, इतना यूथ यहाँ बैठा हुआ है, सभी लोग सवाल ही पूछ रहे हैं, किसी ने समाधान नहीं बताया।
सवाल सुन लेते हैं। प्लीज।
सरकार लोगों का सहयोग करने के लिए होती है, सरकार लोगों का सहयोग करने के लिए होती है।
अरे इन्हीं लोगों ने सरकार चुनी है, जवाब वो देगी।
जब तक लोग नहीं बदलेंगे तब तक सरकार कुछ नहीं कर सकती, चाहे वो किसी की भी सरकार हो जाए। एक बात सुनिए, अभी लोग, अभी लोग यहाँ पे पूछ रहे हैं कि विमको, एक मिनट, लोग कह रहे, एक मिनट, भाषण नहीं दे रहा हूं, भाषण नहीं दे रहा हूं।
आप भाई साहब सवाल आपका भाषण हो गया, सवाल सवाल
लोग कह रहे हैं विमको फैक्ट्री बंद हो गई, रबर फैक्ट्री बंद हो गई।
सुन लीजिए।
विमको फैक्ट्री, रबर फैक्ट्री लेबर की स्ट्राइक की वजह से बंद हुई, वहां की लेबरों ने स्ट्राइक करी, किसी सरकार की वजह से नहीं बंद हुई। और रही, और क्या, और रही बात तो पैसे देने की, जब किसी प्राइवेट उद्योगपति
अच्छा, तो
स्ट्राइक क्यों की भाई?
को
लेबर का ऐसे मन हो गया एक दिन कि स्ट्राइक की जाए और बंद करा दे फैक्ट्री।
स्ट्राइक क्यों की?
अरे कोई कारण रहा होगा भाई,
क्या बोलने का हक हमें नहीं है क्या?
जल्दी बोलिए, थोड़ा समय कम है भाई साहब।
मैं ये कह रहा हूं सबको साढ़े चार, मैं अपनी पार्टी की तरफ से बोल रहा हूं, सबको साढ़े चार साल में ही सब कुछ चाहिए।
हाँ बोलिए।
आपने सरकार की मंशा की और सिस्टम की बात की, सिस्टम सुधरने में अभी आप घर बनवाओ दो साल लग जाते हैं, कितना टाइम लगेगा?
अच्छा कितना टाइम लगेगा बता दीजिए भाई। हाँ, आपने कहा ना कि सबको साढ़े चार साल में ही सब कुछ चाहिए, आप बताइए कितना टाइम चाहिए?
जब तक लोग हमें जितना जित, जैसे जैसे समय बदलता है वैसे ही वैसे व्यवस्थाएं अपडेशन मांगती हैं। हम पुरानी व्यवस्थाओं में चल रहे थे अब तक, अब टेक्नोलॉजी के द्वारा तो पांच साल में काम किया ना, इतना काम किया आप सुन नहीं पाओगे, आप सुन नहीं पाओगे, मैं इतना बोल सकता हूं।
पर सरकार तो भाई मेरे पांच साल के लिए होती है ना।
काम की बात आप कर रहे हो, अरे और क्या, मैं सरकार का पक्ष रख रहा हूं।
क्या बात है। हम्म, लीजिए भाई, हो गया।
आप जिस, जिस तरीके से नहीं, ठीक है, आप सुन ही नहीं पाओगे, मैं इतना बोल सकता हूं।
और कोई सवाल? हाँ, तो ये सेशन हम यहीं पर खत्म करते हैं। अगला सेशन होगा उसमें पार्टियों के लोग आएंगे, भाजपा, सपा, बसपा, कांग्रेस, सवाल उनसे पूछिएगा। कुटीर उद्योग सेशन हो गया। ठीक है, बहुत धन्यवाद आप लोगों का।